गुद मॉनियों स्टुडेंट्स, मैसेल रेरना पलाभी, तुड़े आम गोईंग तुटीच यू साइंस, फ़र क्लास टू, एंड़ लेशन इस प्लांट्स अरांड अस, हमारे सरांड्रिंग्स में जो प्लांट्स हैं उनके बारे में मैंने आप लोगों को इस शेप्टर मे बताया था, प्रिवियस क्लास में मैंने टाइप्स ऑफ प्लांट्स बताये थे, टाइप्स ऑफ प्लांट्स मिन्स प्लांट्स के पड़कार, और अभी मैं आप लोगों को पार्ट्स ऑफ प्लांट्स बताऊंगी, मिन्स प्लांट्स के कौन कौन से पार्ट्स होते हैं, यह यहां पर फिगर बनाया है और फिगर के थूरू मैं आप लोगों को समझाऊंगी कि प्लांट के किस पार्ट को हम लोग क्या बोलते हैं कि अ deal ऑजम प्रट प्लांट सबसेँ में होता है जर्ड कि क्या होते हैं प्लांट प्लांट यहिस और हमानल यहुद को सपोर्ट करते हैं है कि रूट्स कि सकते सीट रीच्टा वह उन गरांट में अंदर इखणता है तो प्लांट को गरांट्स पर सिफिर होने में उसकी खरता है last order वार्ट देल होका और यह वार्ट और मिनराल्स को मbrigam से कॉलेक्ट करते हैं और प्लांस तक पहुचाते हैं जिससे प्लांस का ग्रोथ प्रॉपर वे में होता है जैने सेंट देम टू दे रिस्ट ऑप दे प्लांट और मिनराल्स और वाटर को प्लांस के परतेख भाग जो पहुचाते हैं ब्रीआं पर रौष यूजुवलि ग्रौ अंडर ग्राउंड रूट्स जो हैं समानी तक प्राय ॡ्राउंड केके अंडर रूट्स जितने भी होंग क 내가üzik ग्रौद के अंडर हिग्रो करते हैं तो मैंने यहां पर रूट्स बनाया है फिगर में और यहां पर लिखा हुआ तो आप लोगों को समझने में प्रॉब्लम नहीं होगी कि प्लांट के किस पार्ट को आम लोग रूट्स बोलते हैं प्लांट के लिए भोजन बनाते हैं फूद बनाते हैं इडिज को प्लांट का फूद फैक्टरी या किजिन ऑफ प्लांट लिफ को प्लांट का किजिन भी बोला जाता है में लिफ के फूरू ही फ्लांट जो अपना भोजन बनाते हैं यहां पर मैंने बहुत सारी बनाए यहां पर लिखा भी हुआ है यह सारे हमारे लिफ्स पेर की पत्तियां जिनसे वजल मनाने में कि प्लांस को मिलती है अब मैं इहां से करोंगी आप लोग इसको अपनी कॉपी पर राइडांग की जिए इसको देखिए आप English Plants के next Parts कौन से होते हैं उनको मैं यहां पर लिखोंगे और डिफाइन करऊं ौ具 है कि नेग्सट पॉइंट है स्टेख स्कुन से होता है तना फिर देख रहा है यह चाहिए इसको हम लोग इस्टेम बोलते हैं, इस्टेम इस तना, चो इस्टेम क्या है, इस्टेम इस गॉप मेन बड़ी, इस्टेम इस गॉप मेन बड़ी पार्ट ओफ फे प्लान, यहां पर मिस्टेक था, अब मतलब इसको मैं सही कर रहा हूं, में बड़ी पार्ट ऑफ इपलान्ट मिस इस्टेम जो है वो प्लान्ट का मुख के हिस्सदा होता है में जिसके थरू लिफस प्रांच्ज अंड फ्लावर्स ग्रोफ फ्रोमिट इस्टेम के थरू उसकी पतियां साखाएं और फ्लावर्स सभी ग्रो करते हैं इस्टेम यूजिली ग्रो एवा ग्राम इस्टेम जितने वी पेड कोई भी प्लांट होगा तो उसका इस्टेम उपर ग्रो करेगा एवा उस्वाली ग्रो एवा में उपर की ओर ग्रो करता है इस्टेम प्लांट के प्रतेक हिसे में प्लांट को केरी करता है कोहां तक वो पहुंचाता है उसको प्रोवाइड करता है श्टेम प्लांट ओस्टे में सो करते हैं उसके बाद वो जर्मीन प्लांट होता हैं अंकूरीत होता है और उसके वाद छोटा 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 प्लांट बनता है जो हम लोग उस तिन बनाये थे बताये थे आप लोगों को जिसको सेपलिंग बोला जाता है and then after उसके बार हमारा प्लांट तयार होता है अब मैं next point बताऊंगी flowers क्या होते हैं बड्स क्या होते हैं आप लोग इसको अपने copy पर note कीजिए next point है flowers flowers क्या होते हैं parts plants के किस parts को लोग flower बोलते हैं flower is the colorful part of a plant it produces fruits plants का colorful and beautiful part होता है उसको लोग बोलते है flowers flowers means full और वह fruits produce करता है पहले किसे भी plants में flowers जैसे हाँ पर मैंने figure बनाया है सबसे पहले वो छोटे छोटे बड्स आएंगे and उसके बाद वो ग्रो करके flowers बनेंगे and flowers flowers ही fruits produce करेंगे उसे flowers से fruits produce जोते हैं आपे फ्रूट्स का भी figure बनाया हुआ है और मैं बताऊंगी कि अब fruits क्या है fruit is the flesy part of a plant कि किसी भी plant का juicy and flesy part जो होता है उसको आम लोग fruits बोलते हैं it grows from flowers and has seeds inside seeds जितने भी fruits होते हैं बहुत चारी ऐसे fruits होते हैं जिनके inside means अंदर बीज होते हैं and कुछ यासे भी fruits हैं जिन में बीज नहीं होते हैं तो मैंने आप लोगों कुछ roots means जर यह दिख रहा है आप लोगों को इसको हम लोग गोलेंगे stem stem means तना यहां fruits दिख रहा हैं तो पेड के इस parts को हम लोग fruits बोलते हैं यहां figure देख रहा है आप लोग ऊपर यह flower हुए यह words and सबसे पहले यह leaves हुए सबसे पहले हम लोग seeds को saw करते हैं ground में then after go germinate करके plants बनते हैं तो मैंने आप लोगों का parts of a plants इस topic को बताया आप लोग इसको लिखिए learn कीजिए next video में मैं आप लोगों को इस से आगे का lesson बताऊंगी thanks have a good day लोगों कि वह सबसे झाल है